दोस्तों, ओल्डिज गोल्ड में आपका स्वाधर है बंदा परवर ठाम लो जिगर बंद के प्यार में आया हूँ किसमत में आपके हुजूर फिर वो ही दिल लाया हूँ देखो मेरे को दिल लाने में कुछ समय लग गया क्योंकि मैं यूक्रेयन चला गया था अब मैं लोट आया हूँ हाल चाल देखे और आते ही मैंने आपको तो मैं आज आपको देखिए मेरी बात सुनो मुझे मैं कभी जूट नहीं बोलूगा अच्छा ही कुछ भी हो जाए एक का दो जरूर कर लूँगा जूट नहीं बोलूगा ऐसा भी नहीं होता है देखिए एक के हमें नुस्का प्राप्त हुआ नुस्का प्राप्त हुआ उसका हम आपको मॉबाइल नमबर नहीं देंगे क्योंकि ठीक नहीं रहता है और हम इसको बनाएंगे नहीं वो इसलिए कि ये है तो बहुत ही अच्छा नुस्का लेकिन इसके अंदर धतूरे का रस है अतहे है कोई इसको अपनी रिस्क पे बनाए तो भी ठीक नहीं योगे कुसल चिखित्सक हो तो उसको दिखा करके उसकी देखरेक में बनाए तो ये काम करेगा क्योंकि इसमें कंटेंस रसे हैं कि वो सब काम करेंगे आप अपने मर्जी से नहीं करें और इसके अलावा मसाज का तो हई है मसाज के अलावा मुंडी पे बिलकुल नहीं ताली ये जो है मैं भी आपको बताऊंगा ये तेल जो बनेगा तो जोड़ों के दर्द में अड़ियों के दर्द में गठिया साइटिका के दर्द में इन सब दर्दों में भी आप इस लगाएंगे तो आपको रहत मिलेगी अब इस तेल का नाम है धतूरा रस युक्त तेल ये हमारे किसी वेद्दे भाई नहीं बेजा है तो ये टेल आप पहले इसका मैं आपको फोटू दिखा देता हूं इसके कंटेंस आप लिख लो बड़े आराम से लिखा जा सकता है एकदम साफ है और नज्जी कर दूँ लिखिए आप पान्सो गराम तिल का तेल आप कम बनाएं अधिक नहीं बनाएं पान्सो गराम की जगह पचास गराम से शुरुआत गया पान्सो गराम तिल का तेल दो सो गराम धतूरे का रस अब इसमें धतूरे का रस तो लिख दिया ये नहीं लिखा कि धतूरे का रस उसके कौन से अंग से लिया जाए तो इससे मालूम हो जाता है हमें की आदा अदूरा नुसका है ये फिर भी किसी ने बेजा आए तो उसका सन्मान में करता हूं बाकी अब आप पत्तों का लेंगे या टहनी का लेंगे तो एसी इस्तिती में जब कुछ नहीं लिखा है तो धतूरे के पत्तों का ही रस निकाल के ले 500 गराम तिल का तेल 200 गराम धतूरे का रस 50 गराम अजवाइन का तेल 50 गराम रतंजोत का तेल 50 गराम अल्शी का तेल और 50 गराम कपूर 15 गराम पेपर मिन्ट 10 गराम लोंग का तेल 10 गराम अरंडी का तेल 10 गराम जेतून का तेल 20 गराम कलोंजी तेल 20 गराम बादाम तेल मैं एक बार फिर बोल देता हूँ 500 गराम तेल 200 गराम धतूरा का रस 50 गराम अजवाइन का तेल 50 गराम रतंजोत का तेल 50 गराम अल्शी का तेल 25 गराम कपूर 15 गराम पेपर मिन्ट 10 गराम लोंग का तेल 10 गराम अरंडी का तेल 10 गराम जेतून का तेल और 20 गराम कलोंजी का तेल और 20 गराम ही बादाम का तेल तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा करीब बारा हो जाते हैं अब इसकी वीदी क्या है? बहुत सरल वीदी है देखो इसमें हम आपको बताते हैं कि लोहे की कड़ाई लो मातरा कम लो आप आदादा की लोग न लोग कम लो लोहे की कड़ाई के अंदर आप तिल का तेल डाल दो उसी में दतूरे का रस डाल दो अजवाइन का तेल डाल दो रतन जोत का तेल डाल दो अलची का डाल दो कपूर को अलग रखें और पिपरमिंट को अलग रखें और लोंग का तेल डाल दें अरेंडी का तेल डाल दें जेतुन का डाल दें कलोंजी का डाल दें और बादाम का डाल दें अब कपूर को अलग से गरम करके और पीपरमेंट और कपूर पीपरमेंट और कपूर अब देखो एक बात हम बताते हैं कि अजवाइन का तेल इसमें लिख दिया तो अजवाइन का प्योर तेल कहां मिलेगा तो इसमें जब पीपरमेंट लिख दिया और कपूर लिख दिया तो अजवाइन का सत्वी लिख देना चाहिए था ताकि वो अमरदारा बनके उसमें मिक्स हो जाती छेर कोई बात नहीं इन दोनों को अलग रखो और ये जब कड़ाई के अंदर ये डाल करके मन्द आँच से गरम करो गरम करो गरम करो ये दो सो गराम दतूरे का जो रस है ये खत्म हो जाना चाहिए बस उसमें रूई की बत्तिया से डाल के जला के देख लो कोई आवाद नहीं आए तो एक दम मतलब सुद्ध हो गया ये और उसके होने के बाद ये कपूर और पेपर मिंट इसका पाउडर बना के उसमें डाल दो और डालने के बाद काच की सीशी के अंदर एक बार भरें आप काच की सीशी कम चगम ऐसी हो एर टाइट हो एर टाइट उसमें भरके और आप दस वज़े चट पे रख दें उपर से डखन टाइट रखें और पूरी उपर तक नहीं बरेंगे इतनी खाली रहेगे एक दिन की सूरिय की रौस्तनि के अंदर आप उसको रखो, दो दिन रखो तो और ही बढ़िया है बादी एक से दो दिन सूरिय की रौस्तनि में रखो साम को पांच वज़़े लाकर रखो उसके बाद में इसको काम में आप लीजे अब मसाथ का इसका यही तरीका है कि दो-चार बुंडें लेके और आगे की जिल्डी को आगे लेके मुंडी ढखे और उपर का जो नली है उसके उपर, उपर से नीचे नीचे से खूब आजता आजता इस अंगली से मसाथ करें हातों को खूब साबुन से दोएं ये लिखता है धतुरा का रस मिलाकर तेल तयार हो जाएगा रोजाना इस्तेमाल करें और तूरंत दर्द में राहत मिलेगी तो ये तो है ये इसके लिए तिला तो है ये लेकिन इसको अगर कोई दर्द में आप मसाद करेंगे तो बड़ी राहत मिलती है अब सवाल ये है कि इन्होंने लिखा है ये मैं पिक्चर दिखाया जो वो है वो अलग गया उन्होंने लिखा है कि ये सब के सब तेल प्योर होने चाहिए तो अब आते हैं तिल का तेल वो प्योर नहीं अजवाइन का तेल वो भी नहीं रसन जोत का आपको गर पे बनाना पड़ेगा आपको आता है नहीं आता है पता नहीं अलशी का तेल भी प्योर नहीं कपूर पिपरमिंट आप देख करके लिए आएं लोंग का तेल प्योर नहीं आरेंडी का तेल प्योर नहीं आता जेतुन का प्योर मिल जएगा अपको फिगारो कमपनी का कलनोंजी का भी मिल जएगा बादाम का भी मिल जएगा गर देखो आप यह मत कहना कि इसका स्वयर थ है में आपको साब बात बताता हूं मेरे पास मेरा बनायवा बजाम का तेल है कलोंजी का तेल है जेतुन का है एरंडी का है लोंग का है अलसी का है अजवाइन का है किल का है एक मात्र रतन जोत का मुझे बनाना पड़ेगा वसी बहुत आसान तरीका है बनाने का हम आपको समझा देते हैं कि आदा दूर अग्यान किसी को नहीं देता हूं मैं पूरी बात समधाता हूं कुछ लेकर नहीं जाना मेरे को यहां से जो मैं कुछ छोड़के जाऊं कुछ भी लेकर नहीं जाना वो बड़ी बड़ी इमारते हैं आज वो मिट्टी में मिल गई देखते देखते तो आपर हमारी तो क्या है किसी का कुछ पता नहीं अब मैं इसका बनाने का आपको तरीका बताता हूं किसका रतन जोत का रतन जोत एक फेमस जड़ी बूंटी है यह आप पंसारी से ले आएं कितनी है यह रतन जोत का तेल आपको पचास गराम बनाना है तो मैं आपको सरल तरीका बताता हूं पचास गराम तेल को बनाने के लिए आपको रतन जोत बीस गराम पंसारी से लाने और इत्तिसी लोए की कड़ाई के अंदर उस तेल को डाल दो और उसके अंदर उस रतन जोत को डाल दो डालने के बाद तुकड़े हो तो तुकड़े जो कुटा कर दो और पाउडर हो तो डाल दो जैसे भी हो डाल दो मंद आंच से गरम करें जब वो आपको लगे हिलाते रो कि वो जल गई यानि कि उसका रंग काला पना गया तो कड़ाई को नीचे उतार के और छान लो जो है रतन जोद का कचरा फैंक दो ये रतन जोद का तेल तैयार होगा इसी विदी से मैं बनाता हूँ मैं थोड़ा इसमें और अच्छा बनाता हूँ क्योंकि मैं इसमें पानी डाल के उसको शिद्ध करता हूँ तो आप इस लफड़े में न पढ़के डायरेक्टी आप तेल में रतन जोद डालो तो ये तेल आप अपने गर पे बना लो और बाकी आपकी मर्जी लेकिन देखो एक बात हम बताते हैं कि इसे दो सो गराम जो धतूरे का रस है दो सो गराम इसको काट दें आप ये मेरी खुद की अपनी नीजी राय है इसको काट दें हाँ दो सो गराम को तो इसको काट करके सो गराम माल कांगनी का तेल ले सो गराम माल कांगनी का तेल ले और अगर मिल जाए तो सो गराम ही महुय का तेल ले महुये का नहीं मिले तो बिनोले का तेल ले और वो दोनों ही अगर ये नहीं मिलते हैं आपको तो माल कांगनी का तेल ही 200 ग्राम ले ले जंजट का तम तो ये सारी चीजें प्योर हो जाएगी और ये धतूरे वाला जो हदा ये दिमाग से कीड़ा निकल जाएगा और आप मस तो जाओगे मेरे को याद करोगे देखो हम जो चीज जानते हैं हम उसमें संसोदन कर सकते हैं किसी को धतूरा अगर नहीं माफिक आया और लिंग इंद्रिये पे अगर मानलो फुंसी हो गई अगर कुछ हो गया तो फिर इसलिए ठीक है ये मैं इस नुश्के की कर्टी साइज नहीं करता है इसमें जो धतूरे का रस पड़ा है उसकी भी मैं कर्टी साइज नहीं करता क्योंकि धतूरा पेट में भी पीते हैं आईरुवेद के अंदर धतूरे से बनावा कन का सवाता जो दमागे रोगी रोज पीते हैं तो कोई तकलीफ नहीं होगी कोई अगर इसको ऐसे ही बनाए तो मेरे इसाफ़ से तकलीफ नहीं होगी लेकिन फिर भी वो अपने बेद्दे की देख रेक में ही बनाएं मेरी कोई जुम्मेदारी नहीं होगी और अगर ये हटा के आप मालकांगनी का इसमें पलस कर लेते हैं तो ये एक बहुत बढ़िया पेन किलर आपके बन जाएगा गरगरस्ती में बेन बेटियों के गुटनों के कंदों के और पे हर जगह आप मलेंगे लकवा के रोगी को मलेंगे और पेनिस को आप टू टाइम मसाद करेंगे तो इसकी ग्रोथ होईगी और तनाव आएगा क्योंकि इसमें और कोई कंटेंस खराब नहीं है बाकी आपकी जैसी इच्छा वीडियो को लाइक करो आज आपको बढ़िया मैंने तिला दिया है देखिए नमबर इसलिए नहीं दे पाते आपको ये भी हम आपको बताई देते हैं कुमान लोग नमबर दे दिया तो दो बातें होती है एक तो आप जिसका नमबर जिसने बेजा है तो आप एक तो उसको पूछोगे खेद पूछोगे तो कोई बात नहीं वो कहेगा मेरे पास तैयार पड़ा हर आदमी यही कहे चिकित्तक वगाओ अपनी कमाई को देखो पहले देखते हैं कोई भी हो मैं हूँ या कोई भी हो तो वो कहेगा मेरे पास तैयार पड़ा है ले जाओ तो आजकल और क्या चाहिए कोई चीज तैयार पड़ी है आप ले जाओ आप पैसा फैंक दो जाओ आप कही यहां आ जाएगा अब उसके अंदर इतनी चीजें आप मेरे को पांच साल से जानते हो और जो यह नुस्का आया मैं इनको बिलकुल नहीं जानता हूँ सो परशेंट सही हो सकते हैं दुनिया में सब अच्छे भी होते हैं बहुत लेकिन मैं नहीं जानता और अंजान आदमी का दियावा कोई भी नुस्का होता है उसको मैं आपको जब देता हूँ तो मैं यह समझ के देता हूँ कि मैं इस्तेमाल करूँगा अगर मेरे को कोई तकलीफ हो गई तो मैं ऐसा सोच करके आपको बोलता हूँ क्योंकि कल को कोई आपको अगर तकलीफ हो गई तो मैं पाप का भागी नहीं बनना चाहता जैसे कर जैसा नुस्का आपको दिया है अगर आप ऐसा ही बनाना चाहें तो अपने विद्य की राई ले करके बनाएं ये नुस्के तो जाने कहां से कहां आते हैं कहां से कहां जाते हैं हन और नहीं तो मैंने कहा है वो कर लें अरे वल्ले वल्ले आप मेरे को याद रखेंगे का चीज दिये हमने धतूरे का रसाटा करके उसकी जगह मालकांगने का तेल कर दिया वो भी प्योर होना चाहिए मालकांगने का तेल एक भव्वे नुस्का बनेगा और मैं जाते जाते जो आर्थराइटिस के रोगी हैं जो सर्वाइकल स्पंडोलाइटिस के रोगी हैं जो सौइडर पैन के रोगी हैं जो बेक पैन के रोगी हैं जिनके कुलोहों में चलते हुए दर्द होता है जिनके गुटने दूखते हैं जिनकी एडी दूखती है वो इसकी रात को सोते वगत मसाज करें और सुब नहाने के बाद मसाज करें एक बहत्रीन तेल है पेन किलर नहीं खाना पड़ेगा नहीं खाना पड़ेगा काम ऐसा करना चाहिए कि एक तीर से दो शिकार हो जाए एक तीर से दो शिकार हो जाए बस आपका इधर का काम भी हो जाए रख लो घर में देखो ऐसा कोई भी घर नहीं जहां कोई किसी को तकलीफ न होती हो एक बार की बात है मैं आपका तोड़ा वक्त लोगा बगवान बुद्ध जब परवेशन कर रहे थे तो गाम के अंदर एक मैला का जो बच्चा था छोटा वो मर गया तो वो मर गया तो वो रोने धोने लगी तो किसी ने कहा कि क्यों रोती है इतने उंचे संत परवेशन दे रही है उनसे जाके बोल वो इसको जीवित कर देंगे पहले जाके उनसे पूछ ले फिर लेके बच्चे को चल जाना वो जीवित कर देंगे अब उसके दिमाग में बेट गया कि यह तो कर देंगे तो वो वहाँ गई जाके प्रणाम किया क्या बात है बन माई कि मेरा बच्चा है जो दो गंटा एक गंटा पहले आप बहुत ज्यानी हैं बहुत विद्वान हैं बहुत उंचे पहुंचे हैं आप उसको जिंदा कर दीजिए आपके अलावा कोई नहीं कर सकता मातमा बुद्ध ने दो मिनट आँचें बंद करके कहा देखो मरावा जिंदा तो नहीं होता है बाकि तुम हट पकड़ ली तो मैं जिंदा कर दूँगा लेकिन तुम्हें एक काम करना पड़ेगा मैं अभी बताऊंगा वो काम करके तु आजा और फिर बच्चे को लाना पहले मत लाना है कि मैं सब कुछ कर लूँगी आप कहोगे तो मैं अपना माता भी फोड लूँगी बताईए माराज क्या काम है कि बस मामूली काम है तुम्हारा छोटा गाम है महला है दस बिस घरों के अंदर तुमको जाना है कि फिर वहां जाकर के तुम्हें एक चीज पूछने है कि आपके घर के अंदर कभी किसी की मरत्यु हुई यह तो बहुत मामूली बात है यह तो मैं अभी गईर अभी बिस-तीस मिनट के अंदर अटेंड करके फंदाफीस घर आई खाँ कोई बात ने जा कोई अगर तुझको यूँ कर दे कि नहीं हुई तो तो आ जाना तु जा तो उ जाते ही उसके सब्सक्राइब बाजु वाले मकान में कि आपके यहां कभी किसी की मौत हुई कभी मौत तो होती है अभी थोड़ा दिन पहले फ्लाना परलोग वासी हो जा यहां डालने गल जाए अब वो जिस घर के अंदर ही जाए तो कोई यह नहीं कह कि हमारे यहां किसी की मौत नहीं हुई मौत तो सभी के यहां होती है तो वो निरास होकर के और बुद्ध की सरन में आए भी कि माराज हर कोई कहता है कि मरत्यू तो सब के होती है कोई जिन्दा नहीं रेता जो पैदा हुआ है उसे मरना पड़ेगा कि बस यही सत्य है माई यही सत्य है जाओ अपने बच्चे को उसका जो भी करना है वो करो और मरत्यू सत्य है यह सब कोई आएगी इसलिए मैं तो बहुत ज़्यादा खुस होना चाहिए घर में अगर कोई बाल बच्चा हो कुछी तो होती है लेकिन इतना खुस भी नहीं होना चाहिए कि मिठाईयां ले लेके इदर रो रहे हैं इदर भग रहे हैं वो हो रहे हैं वो को रहे हैं कि इतना खुस भी नहुँ और अगर किसी की गढ़ में मृत्य हो जाए तो इतना दुखी भी नहुँ तो उसको ग्यान प्राप्त हुआ उसने पढ़नाम किया और जाके अपने बचे का दास अंसकार किया तो इस संसार के अंदर कोई भी चीज इतने चीजें हैं कि सब को पा नहीं सकते अपन तो जहां तक हो अपने को अपना हर एक कदम फूंग करके रखना है और हमेशा ये ध्यान में रखना है कि मैं पैदा हुआ हूँ मैं भगवान की अमानतौं अल्लह की अमानतौं मुझको वो कभी भी तलब कर सकता है उसको अधिकार है मुझको तलब करने का तो उसके अंदर आपको गुसा होने की क्या ज़रू है हो गई कोई बीमारी तो सोत लो कभी अब तकलिफ पाना है मरत्यू आएगी ये तो आएगी जो आएगी इसको कोई रोकने सकता है लेकिन देखो मैंने बहुत टाइम ले लिया आपका अब हम चलते हैं अच्छा तो हम चलते हैं फिर कब मिलेंगे सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो हम तुम एक कमरे में बंदे हो जाए और चाबी खो जाए तो चाबी नहीं खोनी चाहिए कमरे में बंद चाहे आप कितने ही दिन रहो